हेलो विनर्स कैसे हैं आप सभी लोग? डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम के idea generation सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी की दुआओं से हम बिल्कुल ठीक हैं और आप जब हैं तो फिर चिंता किस बात की? आप इतने अच्छे अच्छे गिफ्ट जो हमें देते हैं, इतनी अच्छी अच्छी दिव्य प्रेरणाएँ जो हमें देते हैं, जिसकी वजह से हम बहुत कुछ करने के लिए सोच पाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का जो आइडिया है वो कहाँ से आया है वो हम आपको बताते हैं। जी दरअसल एक व्हाट्सएप प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है साहित्य दर्पण। बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म और इसमें एक सदस्य जुड़े हुए हैं जिनका नाम है rajendra chauhan। तो rajendra chauhan जी ने लाइफ की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम पे फोकस किया है। वो ये है कि भाई अगर लाइफ में चारों तरफ चैलेंजेस ही चैलेंजेस हों तो हमें क्या करना चाहिए। ऐसा भी समय आता है, है ना? तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए ये बात जानने से पहले हम आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देंगे आपकी ढेर सारी दुआओं, प्यार, सपोर्ट और बड़े बड़े सैक्रिफाइसेस के लिए, जो कि आप सभी लोग डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन की ढेर सारी सफलता के उद्देश्य से करते हैं। और इसके अलावा हम rajendra chauhan जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद देंगे सब लोगों की तरफ से जो कि इस, अ, वीडियो को सुनेंगे, उन सब की तरफ से, क्योंकि उन्होंने हर किसी को जिंदगी जीने का एक बहुत बढ़िया मूल मंत्र दिया है। तो क्या है वो मूल मंत्र, चलिए जानते हैं। देखिए दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जब भी लाइफ में चैलेंजेस को देखते हैं, चुनौतियों को देखते हैं, और चुनौतियाँ जब कठिन होती हैं तो आपको ये लगता है कि यार आपकी लाइफ में कुछ नहीं बचा, अब क्या करें। तो पहले आप अपना काम कर रहे होते हैं, उस समय तक फोकस आपका अपने काम पे होता है, लेकिन अचानक से आपका फोकस चेंज हो जाता है, शिफ्ट होकर के कहाँ चला जाता है, वो जो लाइफ की जो कठिन चुनौतियाँ हैं उन पर चला जाता है कि भाई अब ये जो पहाड़ है ना, इसको पार कैसे किया जाएगा, हम्म, क्या किया जाए। अच्छा, दशरथ मांझी की स्टोरी आपको याद आ गई, वेरी गुड, चलिए बहुत अच्छी बात है। अब जो rajendra chauhan जी ने सॉल्यूशन दिया है वो क्या है, वो ये है कि जब भी कभी आप फोकस करते हैं एक मिनट में, एक मिनट पे तो एक ही बार एक ही चीज़ पे आप फोकस कर पाएँगे, ठीक? तो एक मिनट जब आपने लगाया पहली चीज़ को देखने के लिए तो हो सकता है आपको पहली कठिन चुनौती दिख जाए, ठीक है? चुनौती जो दिख रही है, आप उसको एक कोई चीज़ समझ लीजिए, ठीक है? कल्पना करके कोई चीज़ समझ लीजिए और वो चीज़ जो है वो बहुत छोटी सी है, ऐसा उसको देखिए। एकदम मोती से भी छोटी वो चीज़ है, ठीक है? वैसा देखिए। और बहुत बड़ी सी एक चीज़ आपके सामने है, बहुत बड़ा सा कोई है आपके सामने, वो देखिए, ठीक है? वो क्या है? भगवान। जो चुनौती है उसको बिल्कुल छोटा कर दीजिए और बहुत बड़ा रूप देखिए वो किसका? भगवान का है, ठीक? क्योंकि देखिए हम लोगों ने हाल में ही जन्माष्टमी मनाई है और भगवान के जन्म का ही वो त्योहार होता है, हर कोई पूजा करता है कि भगवान हमारे कष्टों को हरिए, हमें सुरक्षा दीजिए, महामारी का जो ये दौर चल रहा है उससे हमें बाहर निकालिए। कई कई प्रार्थनाएँ हम लोगों ने की हैं, तो बड़ा सही आइडिया है ये, आप इसको अपना भी सकते हैं सुन करके, ठीक? तो क्या करना है आपको, पहले एक मिनट में जो आपने चुनौती देखी उसको आप कोई बहुत छोटी सी चीज समझ लीजिए जिसमें आपको बिल्कुल भी इंटरेस्ट ना आ रहा हो, उस जिसको आप बिल्कुल देखना आपके लिए दुष्कर हो जाए, इतना छोटा आप समझ लीजिए उसको। और एक बड़ा सा आकार देखिए किसका? भगवान का, ठीक? तो बड़ा आकार जो होगा वो उसको आप इजीली देख पाएँगे, वो आपके बिल्कुल पास दिखेगा, और जो छोटी चीज होगी वो आपको देखने में कठिनाई होगी, ठीक? आसानी से दिख भी नहीं पाएगी वो चीज, ठीक है? अब फिर दूसरे मिनट में हो सकता है आपको दूसरा चैलेंज फोकस करना पड़ जाए, ठीक है? दूसरे चैलेंज को आप देख लें, तो उस मिनट में भी आपको यही करना है जैसा आपने पहले किया। क्या जो चुनौती है उसको एकदम छोटा सा देख लीजिए और जो बड़ा रूप है वो किसका होगा? भगवान का, ठीक है? तीसरे मिनट में भी आपको ऐसा ही करना है। कोई अच्छाई भी आपको दिखे अगर, तो उसमें भी अच्छाई जब भी होती है, कोई आपका मित्र होता है या कोई भी होता है, दूसरा सामने से आ रहा होता है, वो आपकी मदद को आता है, तो आप उसको सही में भगवान समझ लेते हैं, और बिल्कुल जायज बात भी है, ठीक है? क्योंकि भगवान अपने रूप में किसी न किसी को भेजते ही हैं आपकी मदद के लिए, वो खुद सामने आते ही नहीं है, है ना? तो इस मामले में तो आप समझते हैं तो बहुत बढ़िया करते हैं, ठीक है? लेकिन जब चैलेंज आता है तो इसी चीज को हम भूल जाते हैं और भगवान को सही में कोसने लगते हैं कि अरे भगवान ने आपने किया क्या, ठीक?
तो आप इस आइडिया को अगर फ्रीक्वेंटली अपनाने लगेंगे, फ्रीक्वेंटली, ठीक, तो क्या होगा, एक न एक दिन आप समस्याओं का समाधान पाने में मास्टरी हासिल कर लेंगे, महारत हासिल कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद दुनिया की कोई ताकत ऐसी नहीं है जो कि आपको बढ़ने से रोक पाए, ठीक। तो चलिए, देर किस बात की कर रहे हैं भाई इस शुभ काम में, आगे बढ़िए। जो आपका लक्ष्य है उसको आपको पूरा करना ही है, है ना। और राजेंद्र भाई, आपको इस बहुत प्यारे से गिफ्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम आप लोगों से और कुछ गिफ्ट्स मांगना चाहते हैं सेगमेंट की समाप्ति पे। क्या गिफ्ट है भाई? आपका, आपके सपोर्टर्स का और आपके परिजनों का बहुत अच्छा स्वास्थ्य रहे, आपकी, आपके परिजनों की और आपके सपोर्टर्स की खुशियां बढ़ती रहें दिन दूनी रात चौगुनी, मतलब खरबों गुना से भी ज्यादा। साथ में हम ये भी चाहते हैं कि आपको, आपके परिजनों को और आपके सपोर्टर्स को ढेर सारी सफलता मिले। तो दोस्तों, इन्हीं रिक्वेस्ट्स के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का झंडा निरंतर गाड़ रहे हैं। तो दोस्तों, इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए एक बार फिर पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से हम आप सभी को कहना चाहेंगे दिल से प्यार भरा नमस्कार।
Finish.